Hello friend, welcome back my channel. मैं सुधा, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको तीन तरीके की आइसक्रीम दिखाऊंगी घर पे बहुत ही आसानी से बना के, वो भी बिना गैस जलाए। और देखने में जितना अच्छा है, खान खाने में तो और ही टेस्टी है। एक बार आप लोग इस तरह से बनाएंगे ना तो फिर आप बाज़ार की आइसक्रीम भूल जाएंगे। इतना आसान है इसे बनाना। बहुत जब झंझट करना होता है ना तो लगता है कि जब बाहर जाएं तो ख़रीद के ही खा लें, लेकिन इस तरह से आप बनाएंगे, इतना आसान है बनाना कि मतलब किचन में आप काम करते करते में ही आइसक्रीम स्टैंड में इसको अपना जमाने के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आज की मेरी ये वीडियो पसंद आएगी तो लाइक, चैनल पे पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। चलिए फिर देखते हैं किस तरह से आइसक्रीम बनाना है। तो पहला है नारियल से आइसक्रीम बनाएंगे। तो ये प्रसाद में चढ़ाया हुआ है और इसको बच्चे खाना पसंद नहीं करते हैं। तो साथ में लिए फ्रेश मलाई और ये चीनी पीस लिए हैं। अभी इसमें दो इलायची डाले हैं तो इसको भी अच्छे से पीस लेंगे। और ये है मतलब उबला हुआ ठंडा दूध है, तो दूध ठंडा रहता है ना तो चीनी पीस लिए हैं ताकि ठंडे में चीनी अच्छे से मेल्ट नहीं होता है। और इलायची आपके ऊपर है, इलायची केवल फ्लेवर के लिए है, अगर आपको पसंद हो तो डालिए, नहीं पसंद हो तो नहीं डालिए। जब भी प्रसाद चढ़ाते हैं ना नारियल का तो फिर इसी तरह से कुछ बना लेते हैं। और हम लोगों का पता नहीं सबके यहाँ का है कि नहीं है, हम लोगों का ये है ना कि जो भी प्रसाद चढ़ाते हैं तो उसको गैस पे मतलब पकाते नहीं हैं। तो पहले तो इसका अभी देखिए हार्ड वाला पार्ट निकाल लिए हैं और अब इसके छिलका भी हटा लेंगे। बहुत ही आसान है और टेस्ट बहुत ही बच्चों को तो बहुत पसंद आता है, बिल्कुल बाज़ार की तरह लगता है आइसक्रीम। कुछ भी चीज़ ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा इसके लिए अलग से तैयारी, घर में ही जो चीज़ें हैं उसी से बन के तैयार हो जाता है। तभी पूरा छिलका हटा के और छोटे छोटे टुकड़े में काट लिए हैं। इसको मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। तो थोड़ा सा दूध डालेंगे ताकि सूखा ना रहे, अच्छे से पीस जाए। तो बस जितना लिए हैं मलाई और दूध या फिर चीनी, उतने में ही बहुत बढ़िया बन जाएगा। तो अभी देखिए इसको पीस लिए हैं और इसको एक बर्तन में सबको अब अच्छे से मिला लेंगे। अभी मलाई को ऐसे ही बस निकाल के रख लिए थे, फ्रेश मलाई है तो इसको अभी अच्छे से पहले चम्मच से मिला के और फिर इसमें डालेंगे। और उसके बाद जो पीसी हुई चीनी रखी है उसको भी इसमें मिला लेंगे। तो चीनी पीस के लिए इसीलिए डाले हैं क्योंकि ना बहुत देर लग जाता है, अगर चीनी ऐसे डाले ना तो सब कुछ ठंडा है तो बहुत देर लग जाता है फिर घुलने में उसको, इसलिए चीनी पीस के ले लीजिए।
और अपनी सभी चीज़ों को अच्छे से मिला के और फिर इसको तो देखिए अभी अच्छे से मिला लिए हैं। अब इसको ice-cream स्टैंड में, अगर आपके पास ice-cream स्टैंड नहीं है तो आप ग्लास में या फिर जो छोटे चाय वाली जो कप आती हैं उसमें भी आप डाल के कर सकते हैं। ऊपर से सिल्वर पेपर लगा के और स्टिक लगा के कर लीजिए। और मैं इस तरह का लाई ही हूँ ताकि बहुत ज़्यादा ताम झाम ना करना पड़े, जब भी रहना तो पूरा स्टिक के साथ ये रहे। अभी सब में डाल दिए हैं और उसके बाद स्टिक लगा के और फिर जितने देर आपको लगे कि आपके फ्रीज़र में मतलब अच्छे से जम जाएगा, मेरा तो दो से ढाई घंटा के लगभग में जब ये सब इस तरह का कुछ बनाओ ना तो बच्चों को मतलब रहता है हो गया होगा हो गया होगा, बीच बीच में पूछते रहते हैं। तो दो से ढाई दो से ढाई घंटे के बाद इसको अभी निकाल लिए हैं। इस तरह से पानी से अच्छे से पहले इसका बर्फ़ थोड़ा सा हटा लें ताकि निकलने में आसानी हो जाए और फिर ice-cream को निकालिए। और देखिए देखने में ही कितना यम्मी लग रहा है। और मुझे मिल्क फ्लेवर बहुत पसंद है, मुझे चॉकलेट या फिर कोई और फ्लेवर उतना पसंद नहीं आता जितना रहता है ना कि मिल्क फ्लेवर पसंद आता है। तो अभी घर पे चार लोग हैं तो चार ही निकाले हैं, बाकी ऐसे ही फ्रीज़र में रख दिए हैं। और देखिए कितना बढ़िया ice-cream बन के तैयार हुआ है। तो इस तरह से आप घर पे ice-cream बनाइए, बहुत ही पसंद आएगा सबको। और नेक्स्ट है watermelon से। तो घर में watermelon आया था तो बच्चे का था ना कि एक मतलब जैसे गोला मिलता है बाहर, उस तरह का ice-cream घर पे बनाइए। तो और मेरे देव हैं ना तो इस तरह से तरबूज आता है तो वो नहीं खाते हैं, तो लगता है कि कैसे उनको खिलाएं। तो बस उसका बस बीज हटा के और थोड़ा सा चीनी डाल के, क्योंकि इसका थोड़ा सा मीठा कम रहता है तो जब ice-cream बनेगा तो थोड़ा मीठा चाहिए, चीनी डाल के और बस पीस लिए हैं और उसको स्टैंड में डाल के और फिर वही दो से ढाई घंटा छोड़ देंगे। ये वाला सच में बिल्कुल गोला की तरह बहुत ही ये भी अच्छा लग रहा था, बहुत बढ़िया बना था। और देखिए वो भी ठंडा है ना तो चीनी अच्छे से नहीं पीसा है इसमें। और फिर इसको तो ये छः में ही हुआ। बस एक बार ये था कि कर देते हैं इनके लिए, देखते हैं इनको पसंद आता है कि नहीं पसंद आता है। बच्चों के मूड के ऊपर भी रहता है ना, ऐसे तो देख के तरबूज नहीं खाते हैं, लेकिन जब ये जमा के दिए ना तो बहुत पसंद आया उनको। और बहुत आसान है, इसमें कुछ अलग से मुझे करना भी नहीं था। सबके लिए जब तरबूज काटी तो उसी में से थोड़ा सा बस निकाल के और इस तरह से, तो दो खाली ही है ऐसे ही। अब इसको जमने के लिए रख देते हैं फ्रीज़र में। तो अभी देखिए दो से ढाई घंटा हो गया है, तो इसको निकाल लाए हैं। और इसको फिर आप चाहिए तो बड़े बर्तन में पानी में इसको रख दीजिए, या फिर डायरेक्ट इसके नीचे वाला थोड़ा सा बम्बे के पास नीचे रख दीजिए तो उससे भी बर्फ़ का रहता है, थोड़ा सा वो हो जाता है तो मैं तो वैसे ही कर दी। और अभी इसको भी निकाल के आपको दिखा रही हूँ। ये मतलब सच में बहुत आसान और बहुत ही बढ़िया मतलब ice-cream बच्चों को भी बहुत और लगा ही नहीं, जैसे वो लोग ये समझ ही नहीं पा रहे थे कि watermelon का बना है, उनको बताए नहीं थे, बस देव का था कि जब वो नहीं खाए तो हम इस तरह से करके जमा दिए और बहुत पसंद आया। तो देखिए, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और खाने में एक बार आप लोग खुद बना के देखिए, कहने का नहीं होता है कि मैं बोल रही हूँ इसलिए, आप लोग खुद बना के और फिर कमेंट करके बताइएगा। और अब देखिए तीसरा और लास्ट है, जो नारियल से बनाए थे ना तो उसमें थोड़ा सा बच गया था, एक्स्ट्रा हो गया था, तो उसको वैसे ही रख दिए थे। और उसके बाद ये फ्रूटी आया है बच्चों के लिए, तो इसी से जो दो फ्लेवर का रहता है, मैंगो और मिल्क का, वो अब बनाएंगे। तो अभी देखिए थोड़ा कम कम पूरे में मैं फ्रूटी को डाल देंगे। और ये इसके लिए तो और अलग से कुछ नहीं करना पड़ा, जो coconut का बनाए थे उसको रखे थे और फिर बस। तो आपका अगर मन करे ना तो दो लेयर में करके पहले मिल्क, फिर मतलब ये फ्रूटी डालिए, फिर मिल्क और फिर उसके ऊपर फ्रूटी, इस तरह से भी कर सकते हैं। तो लास्ट के दो में मतलब नीचे पहले ये coconut का डाल के और फिर बीच में फ्रूटी डाले हैं और उसके ऊपर से ये डाले हैं। तो बहुत ही बढ़िया ये ice-cream, बहुत ही बढ़िया, मतलब देखने में ये बहुत अच्छा लग रहा था, जैसे लग नहीं रहा था कि घर पे इस तरह से दो फ्लेवर में बन सकता है। बहुत ही बढ़िया बन गया था। आप लोग एक बार बना के ट्राई करिएगा। और फिर इसको रख देंगे फ्रीज़र में। तो अभी ice-cream जम गया है और अब इसको आपको तीनों तरीके से दिखा रहे हैं। एक ऐसे ही बम्बा के पास ही ऐसे पानी से मतलब कर लिए थे और एक थाली में, और अभी ये देखिए फिर पानी में मतलब इस तरह से करके, और इसको निकालते समय थोड़ा सा मतलब सावधानी रखिए। अभी इस तरह से करके और फिर देख लीजिए कि अभी अच्छे से निकलने लायक हुआ है कि नहीं। और देखिए ये ice-cream तो सच में देखने में लग रहा था जैसे बाज़ार से ख़रीद के मंगाए हों, यकीन नहीं हो रहा था। बच्चे भी देखे ना तो उनको लग नहीं रहा था कि घर पे इतना बढ़िया ice-cream बन सकता है। तो इस तरह से आप बनाइए। और ज़रूरी नहीं है कि coconut फ्लेवर ही हो, आप दूध और मलाई से भी मतलब इस तरह से आप करके बना सकते हो। देखिए देखने में सच में, तो आप लोग घर पे बना के ट्राई करिएगा, फिर कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा आपको। बहुत बढ़िया मतलब इस तरह से बन जाता है और बहुत आसान है बनाना बिना गैस जलाए। तो कैसी लगी आज की मेरी ये तीन तरह की ice-cream बनाने की विधि, कमेंट करके बताइएगा। और अगर अभी तक लाइक नहीं करे हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।